हेलो फ्रेंड संगीतक चन्म आप सबकी स्वागत है तो चलिए आज कच्छे कोकोनेट कलर डूबना आते हैं जो बनाने में बहुत कम समय लगता खाने में बहुत स्वातिस्ट होता और फ्रेंड्स अगर आप हमारे चानल को लाइक और सब्सक्राइब सेर नहीं किये तो प्ली है अब इसे grater से grates कर दूगी आप किसी भी फेस्टेबल में फ्रेंट से लटू आप कोकोनेट को बना सकते हो क्यों कि समय कम लगता और बनाने में भी ऐसी है असान है तो आप अराम से घर पे किसी भी तहवार में बना सकते हो इस तरीके से ग्रेट कर देना है तो देखे Clo को ग्रेट कर रही हूं अब मैं एल्रडी ज मुंग कतला सिरा catoult कि लड्डु ना इसमें टेस्ट अफ्शी आती है अब के देखे नपैब काजु को रोष्ट कर दे रही हूं रोस्ट हो चुका है इसे निगाल देती हूं अब इसमें किसमिस डाल कर रोस्ट कर दे रही हूं क्योंकि किसमिस भी हलका रोस्ट कर दो तो इसकी फ्लेवर जो टेस्ट है अच्छी आती है फ्रेंड से यहां मैं कोकनेट्ट चार कप ली हूं तो इसे हलका ब्राउन होने तक इसे वूनूंगी घस का फ्लेम कम करदूंगी ज्यादा हिट होने से ज्यादा ब्राउन हो जाएंगे इसलिए मुझे बहुत ज्यादा भ्राउन नहीं करना हलका ब्राउन करना सिर्फ इस कोकोनट को ड्राय करना है देखे कोकोनट का कलर चेंज हो चुका है अब मैं इसे एक बॉल में निकाल लूँगे अब देखिए फिर मैं कराई को ग्रम कर रखी हाप कप वाटर डाल देती हूं और यहां पर मैं दो कप गूर्ट भी डाल देती हूं और इसे मेल्ट होने के लिए छोड़ देती हूं गैस का फ्ले मीडियम कर दूंगी यहां पर अब जो ड्राइफट था न उसको मैं क्रस्ट कर रख्यू है यह देखिए इस तरीके से अब यहां पे देखिए गुड मेल्ट हो चुका फेंफें से हो गया अच्छे से अब इसमें जो भी कोकॉनट है वो सारे कोकॉनट को मैं इसमें डाल दे रहें है आप इसे मिक्स कर दूनगी अच्छे से अब इसमें देखिए अब मिक्स कर रही हूँए अब इसमें जो भी ड्राइफ उट है, वह भी मैं इसमें डॉन देती हूँ क्योंकि क्रस्क करने से इलांची का पॉडर का टेस्ट आता है फ्लेवर उसके अच्छी आती है यह देखिए अब मैं गैस को बिल्कुल कम कर दे रही हूं फ्लेम उसका इसमें कोकनट में ठीकने सा गई अच्छे से अब इसे मैं एक बॉल में निकाल कर देखिए दस मिनट तक मैं छोड़ दी थे इसे पूरा ठंडा नहीं करना फ्रेंट हलका गरम होना ताकि लड़ू प्लाने में अच्छा हो आराम हो और अच्छे से बन जाए दोनों हाथों में मैं घी लगा लें ताकि हाथों में चिपके नहीं यह देखिए इस तरीके से हाथों से दबा दबा के लड़ू को बनाना है और इसे अगर जल्दी से थोड़ा टाइट करना है लड़ू को तो आप फ्रीज में रख सकते हो आदा गंटा के लिए या नहीं तो बाहर आप दो बहुत ही कम समय में लड़ू बन जाता है आप अराम से घर पर बना सकते हो यह देखिए इस तरीके से मैं सारे लड़ू को बना लूँगे यह देखिए बना ली सारे लड़ू फ्रेंस देखिए कितना सुंदर बना है अगर आपको हमारी रेश्पी पसंद आती है लाइक औ अगला वीडियो में आपके सामने लें